दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि कल कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट की डील को क्लियर कर दिया है, जिसमें 83 तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट खरीदे जाने हैं। इनमें 73 aircraft Tejas mark one A standard के होने वाले हैं और 10 ट्रेनर एयरक्राफ्ट होने वाले हैं जो कि मार्क वन स्टैंडर्ड के हैं। इस डील के बारे में अभी से ही काफ़ी सवाल उठने शुरू हो गए हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि इस डील की कीमत अचानक कैसे बढ़ गई। 47,000 करोड़ की कीमत पर इस डील को किया गया है, लेकिन इससे पहले ऐसी खबरें आई थी कि 38,000 करोड़ की कीमत पर ही इस डील को किया जाना है। ये रिपोर्ट्स मीडिया में आई थी, लेकिन इनको कभी भी एचएएल ने कंफर्म नहीं किया था। उसी को लेकर अभी ऐसी खबरें आ रही हैं और ऐसे लोग सवाल उठा रहे हैं कि इस डील की कीमत अचानक कैसे बढ़ गई। आज की इस वीडियो में हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि इस डील की इतनी कीमत क्यों है और क्या ये कीमत इसी तरह के दूसरे एयरक्राफ्ट से ज़्यादा है या कम है। तो दोस्तों, चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जो deal cabinet committee on security ने क्लियर की है उसमें 47,000 करोड़ की कीमत पर 83 एयरक्राफ्ट खरीदे जाने हैं, जिसमें 1200 करोड़ का ऐसा सैंक्शन भी शामिल है जो कि इस एयरक्राफ्ट के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाना है उसके डिज़ाइन और डेवलपमेंट के लिए है। इस डील के बाद अब हर एक एयरक्राफ्ट की पर यूनिट कॉस्ट 550 करोड़ के करीब बताई जा रही है, जो कि 75 मिलियन डॉलर्स पर यूनिट पर हो गई है। इससे पहले एचएएल ने शुरुआत में 599 करोड़ की कीमत मांगी थी, जो कि 81 मिलियन डॉलर्स पर यूनिट पर पड़ रही थी। इसके बारे में ऐसा बताया गया था कि एचएएल ने हर एयरक्राफ्ट के ऊपर 12% प्रॉफिट मार्जिन रखा था। इस कीमत को एचएएल ने 2019 में कोट किया था और उसके बाद ऐसी खबरें आई थी कि इस कीमत को कम कर कर 38,000 करोड़ के करीब ऐसी एक डील की जानी है, जिसमें 83 तेजस मार्क वन एयरक्राफ्ट खरीदे जाने हैं। जिसके बाद ऐसा बताया गया था कि अभी तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट की पर यूनिट कॉस्ट 455 करोड़ के करीब हो गई है, जो कि 61 मिलियन डॉलर्स के करीब पड़ता है। लेकिन इन फिगर्स को कभी भी एचएएल ने कंफर्म नहीं किया था। और अभी इस डील को इतनी ज़्यादा कीमत पर किया जाना फिर से एक काफ़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट कर रहा है, क्योंकि सभी लोगों को लग रहा था कि इस डील को काफ़ी कम कीमत पर किया जाना था, लेकिन अचानक से इस डील की कीमत क्यों बढ़ गई। अभी भी एचएएल ने यह नहीं बताया है कि इतनी कीमत क्यों है और इसकी एडिशनल कॉस्ट किस चीज़ की है। ऐसा हो सकता है कि इसमें एडिशनल स्पेयर्स, लॉजिस्टिक सपोर्ट और दूसरे कंपोनेंट्स भी शामिल हों, जिनको जिन सभी को मिलाकर इस डील की कीमत इतनी ज़्यादा हो गई हो।
इससे पहले जो नेगोशिएशंस की जा रही थी उसमें इंडियन एयरफोर्स ने तीन फुल स्केल सिमुलेटर्स की मांग भी की थी, लेकिन अभी क्लियर नहीं है कि क्या इस डील में भी ये सिमुलेटर्स कवर किए जा रहे हैं या नहीं। इससे पहले हमने आपको बताया था कि एच ने जनरल इलेक्ट्रिक से 100 से ज़्यादा एफ फोर जीरो फोर इंजन्स खरीदने हैं जो कि 83 तेजस मार्क वन एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल किए जाने हैं और इनमें से 17 से ज़्यादा स्पेयर इंजन्स भी खरीदे जाने हैं जो कि इन एयरक्राफ्ट के लिए इस्तेमाल किए जाने थे, जिनकी कीमत भी पर यूनिट के ऊपर अगर हम देखें तो six to seven million dollars के करीब हो सकती है। अभी ऐसी कंफर्मेशन मिल गई है कि इस डील में इस एयरक्राफ्ट के वेपन पैकेज की कीमत को कवर नहीं किया गया है, जो कि बाद में खरीदे जाएंगे या जिनकी कॉस्ट बाद में ऐड होगी। लेकिन इसी कंट्रोवर्सी को क्लियर करने के लिए ट्विटर पर सौरभ झा जी ने ऐसी जानकारी दी है कि इस डील में कोई भी एडिशनल कॉस्ट अननेसेसरीली ऐड नहीं की गई है। उन्होंने बताया है कि इस डील में Tejas mark one A aircraft की जो पर यूनिट कॉस्ट है वो 300 करोड़ के करीब ही है, लेकिन इसकी जो बाकी कीमत है वो उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर जो कॉस्ट आनी है उसके कारण है। और उन्होंने ये भी बताया है कि वो इसके लिए एक डिटेल्ड पीस लिखेंगे जिसमें वो पूरी जानकारी देंगे कि इसकी कीमत क्यों ज़्यादा हुई है। तो अभी तक इसके कीमत को लेकर कोई भी क्लैरिटी नहीं है कि ये इतनी ज़्यादा क्यों है। इससे पहले जब राफेल डील हुई थी तब भी ऐसे सवाल उठे थे कि राफेल हमें बहुत ज़्यादा महंगे पड़े हैं और इनकी इतनी कीमत नहीं है जितनी हमने पे की है। लेकिन इसके बारे में भी बाद में बहुत सारी एक्सप्लेनेशन आई थी जिन्होंने ये एक्सप्लेन किया था कि इसकी कीमत इंक्रीज़ होने के पीछे वजह ये है कि एक तो इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर की कॉस्ट भी ऐड है और इसके साथ ही इसमें हमने इंडिया स्पेसिफिक अपग्रेड्स की हैं या एनहेंसमेंट कराई हैं जिसके कारण इसकी कीमत ज़्यादा हुई है। लेकिन अभी जो लोग Tejas mark one A deal को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं उसमें उन्होंने ये लॉजिक दिया है कि जो हमने सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्ट खरीदे थे जो कि ट्विन इंजन एयरक्राफ्ट हैं, उनकी कीमत तो हमें केवल 430 करोड़ पड़ी थी, यानी कि 62 मिलियन डॉलर्स पर यूनिट पड़ी थी। तो फिर Tejas mark one A aircraft इतना महंगा क्यों है? तो अगर हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करें तो जब सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्ट खरीदे गए थे तो तब कीमत अलग थी, तब इतनी महंगाई भी नहीं थी, यानी यानी कि इतनी इन्फ्लेशन नहीं थी, और इसके साथ ही जो उसमें टेक्नोलॉजी थी वो भी तकरीबन 20 साल पुरानी है। और अगर हम उसी एयरक्राफ्ट को नई टेक्नोलॉजी के साथ अभी खरीदने की कोशिश करें तो वो भी काफ़ी महंगा पड़ेगा। और इसके साथ ही जो सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्ट है वो ट्विन इंजन एयरक्राफ्ट होने के साथ ही उसकी per hour cost of flying भी ज़्यादा है और इसके साथ ही उसको मेंटेन करने के लिए ज़्यादा मेंटेनेंस की ज़रूरत भी पड़ती है, और वहीं तेजस एयरक्राफ्ट के साथ ऐसी प्रॉब्लम्स नहीं है।
और उसके साथ ही जो ताइवान ने अभी F sixteen V configuration fighter aircraft खरीदे हैं, उनकी पर यूनिट कॉस्ट भी 121.8 मिलियन डॉलर्स के करीब है, जो कि सस्ती नहीं है। और इसके साथ ही जो J F seventeen block two aircraft Pakistan खरीदता है, इन एयरक्राफ्ट की कीमत के बारे में अगर हम बात करें तो इनको जब 2009 में पाकिस्तान ने पहली बार खरीदा था तो इनके ब्लॉक वन वेरिएंट की कीमत 19 से 20 मिलियन डॉलर्स थी। लेकिन बाद में जब ब्लॉक टू एयरक्राफ्ट आया तो तब इसके बारे में ऐसा बताया गया था कि इसकी कीमत भी 25 से 30 मिलियन डॉलर्स पर यूनिट की होगी। लेकिन जब नाइजीरिया ने इन एयरक्राफ्ट को खरीदा था तो उन्होंने केवल तीन एयरक्राफ्ट ही 184.3 मिलियन डॉलर्स की कीमत पर खरीदे थे, जो कि बिल्कुल भी सस्ता नहीं है। ये डील में भी ये एयरक्राफ्ट 60 मिलियन डॉलर्स पर यूनिट की कीमत पर पड़ रहा है, जो कि बिल्कुल भी सस्ता नहीं है। और जो ब्लॉक टू एयरक्राफ्ट है उसमें तो ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजीज भी नहीं है, लेकिन इससे ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजीज हमारे Tejas mark one A aircraft में है, लेकिन फिर भी हमारा एयरक्राफ्ट इस एयरक्राफ्ट के मुकाबले में सस्ता है। और वहीं अगर हम ग्रिपन एयरक्राफ्ट की कीमत पर नज़र डालें तो उसका भी जो ज़्यादा एडवांस्ड वेरिएंट ग्रिपन ई है उसकी कीमत भी 81 मिलियन डॉलर्स पर यूनिट है। तो ये एयरक्राफ्ट भी इतना सस्ता नहीं है। जो हमारा तेजस मार्क वन एयरक्राफ्ट था उसकी जो पर यूनिट कॉस्ट थी वो 49 मिलियन डॉलर्स पर यूनिट थी, और अभी जो तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट है ये उससे ज़्यादा एडवांस्ड है, इसमें ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया गया है, तो ये स्वाभाविक सी बात है कि इसकी कीमत उससे ज़्यादा होने वाली है। तो हमें ऐसा बिल्कुल नहीं कहना चाहिए कि हमारा तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट काफ़ी महंगा है, क्योंकि इसके साथ काफ़ी एडिशनल कॉस्ट जुड़ी हुई हैं, जिसके बारे में धीरे-धीरे क्लैरिफिकेशन मीडिया में आएगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।